हलो एवरिवन टिकलेट्स एकडेमी यूट्यूब चैनल में अब सभी का स्वागत है आज के वीडियो में AC सरकेट ये यूनिट को हम आगे बढ़ाएंगे इसका एक प्रॉलेम सॉल करेंगे और ये आज AC सरकेट का 16th लेक्चर है तो देखे जो प्रॉलेम आज हमें सॉल करना है वो आपके सामने है question में क्या लिका है हम पढ़ेंगे question में लिका है the voltage and current equation in an AC circuit are given by v equals to 150 sin omega t i equals to 3 sin bracket में है omega t plus pi by 2 find the rms value of voltage and current also state the type of circuit and the power factor of the circuit तो चलो हम ये प्रॉलेम सॉल करेंगे और ये प्रॉलेम सॉल करने के लिए हम वही फार्मूलिस का use करेंगे जो हमने AC circuit के 7th lecture में बताए थे तो अगर आपने वो 7th lecture नहीं study किये है तो आप या से study कर लिजेगा उसमें आपको single phase AC circuit के सभी फार्मूलिस मिल जाएंगे वो फार्मूलिस अगर आपको पता है तो आप कोई भी single phase AC circuit का problem काफी आसान इसे solve कर सकते है वो वीडियो का link हमने आज के वीडियो के description में दे दिया है वहाँ से वो आप आसान इसे देख सकते है तो चलो हम सबसे पहले ये question में क्या data दिया है वो हम पहले लिख लेंगे as a given data then after इसका solution बनाएंगे तो question में यहाँ पे दो equations दिये है पहला है voltage का equation और दूसरा है current का equation तो given data में ये दोनो equations हमे यहाँ पे लिख ले रहा है तो चलो हम यहाँ पे लिखते है given data तो क्या क्या दिया है सबसे पहले voltage का equation दिया है तो वो हम लिख लेंगे क्या दिया है 150 sin of omega t ये voltage का equation है और current का equation दिया है current i equals to 3 sin of bracket में दिया है omega t plus pi by 2 ओके और यहाँ पे क्या find out करना है तो हम यहाँ पे list उसक voltage and current, देखो, current का rms value find out करना है, इसका मतलब v rms and irms, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे, two find में, हमें क्या-क्या find out करना है, v rms, ये एक find out करना है, और irms, ये भी find out करना है, यानि rms value of voltage and current, और क्या find out करना है, तो question में यहाँ पे लिखा है, also state the type of circuit, यहाँ पे circuit का type हमें check करना है, इसका मतलब ये किस type का circuit है, क्या ये resistive circuit है, क्या ये inductive circuit है, ये capacitive circuit है, या RL circuit है, या RC circuit है, या RLC circuit है, तो किस type का circuit है, वो हमें यहाँ पे पहचानना है, circuit पहचानने के बाद हमें यहाँ पे power factor भी find out करना है, question में यहाँ पे लिखा है and the power factor of the circuit वो भी हमें यहाँ पे find out करना है तो यह हम to find में लिख लेंगे यहाँ पे type of circuit ओके यह कुछ सा है question mark और यहाँ पे power factor यह भी हम यहाँ पे to find में लिख लेंगे तो finally question में जो question दिया है उसके according यह हमने given data लिख लिए तो चलो अब हम इसका solution बनेंगे तो सबसे पहले हमें क्या find out करना है VRMS and IRMS VRMS इसका मतलब RMS value of voltage and IRMS याने RMS value of current तो यह कैसे find out करेंगे उसके लिए आपको formula पता होना चाहिए VRMS, IRMS का तो देखो formula हम यहाँ पे पता देते हैं अगर आपके पास कोई भी formula नहीं लिखा होता है तो तुरंथ आप अपने notebook में लिख लिया करो वैसे जैसा हमने कहा formula इसके उपर already इसके पहले एक special video बनाये थे वो video आपको देख लेना चाहिए वो काफी important video था तो यह देखिए यह है formula VRMS और IRMS के लिए तो VRMS का formula that is VM by root 2 और यहाँ पे IRMS का formula that is IM by root 2 VM याने maximum voltage and IM is the maximum current अब यह VM और IM कहां से मिलेंगे तो उसके लिए हमें काम करेंगे यह जो given दोनो equations हैं हम यह given दोनो equations को voltage और current के standard form के साथ जो AC voltage का जो standard equation होता है उसके साथ हम इसको compare कर लेंगे उसके साथ AC current का जो standard equation होता है उसके साथ हम compare कर लेंगे यह given दोनो equations को तो चलो हम यहाँ पे अब statement में लिखते हैं देखो यहाँ पे हम solution लिखते हैं आसानी से यह solve हो जाएंगा देखिए solution यहाँ पे लिखते समय सबसे पहले हम यहाँ पे काम करेंगे given साइन ओफ ओमेगा टी यह given equation हमने यहाँ पे लिख लिए इसको compare करो तो हम यहाँ पे लिख लेंगे compare it with compare it with इसको compare करना है किसके साथ V equals to Vm साइन ओफ ओमेगा टी के साथ compare करना है compare it with हम यहाँ पे लिख सकते हैं standard equation तो हमें यहां पे पता चल रहा है कि यहां पे Vm के जगा, यहां पे क्या है, 150 है, इसका मतलब Vm का value हो गया, 150, तो हम यहां पे लिख लेंगे, therefore, Vm is the 150, इसका मतलब maximum voltage हमें पता चल गया, कितना, 150, इसका use करके हम यहां पे Rms value, voltage का find out कर सकते हैं, तो चलो RMS value of voltage find out कर लेंगे तो formula हम सीधा सीधा apply कर लेंगे तो formula है that is V RMS equals to that is Vm by root 2 तो ये हम यहां लिख लेंगे 150 by root 2 तो इसका answer आएंगा that is 106. हमने यहां पे solve किया है 106.066066 volt तो finally हमें V RMS मिल गया that is RMS value of voltage अब हमें RMS value of current होना तो हमने क्या किये given voltage की equation को उसके standard form के साथ compare किये तो Vm से हमने V RMS निकाले अब क्या करेंगे current की equation को current की standard equation के साथ compare कर लेंगे उससे हमें Im मिलेंगा फिर हमें उससे I RMS मिल जाएंगा तो अब हम यहां पे लिख लेंगे also given that also given that current का equation हम यहां पे mention करेंगे क्या दिया है 3 sin of और bracket में है omega t plus of pi by 2 तो जाहिर से बात है यह current का given equation है इसको AC current के standard equation के साथ यहां पे compare कर लेंगे तो देखो हम यहां पे ऐसा लिख लेंगे compare it with compare it with standard equation तो क्या है standard equation तो current का standard equation होता है current I equals to I am sin of omega t plus that is plus minus phi देखो ऐसा होता है यह standard equation है तो यह दोनो equation को compare करो तो यह हम यहां लिखेंगे therefore I am is the हमें maximum current मिल चुका है वो कितरा है 3 ampere ठीक है I am का value 3 ampere है और phi क्या है तो phi है यहां पे pi by 2 तो हम यहां लिखेंगे phi is the pi by 2 pi by 2 याने ही 90 degree तो यहां अगर हम degree के form में लिखेंगे तो phi is equal to यह हो गया 90 degree तो इस तरह से हमने I am और यहां पे phi निकाल लिए है और अब असान इसे यह I am का use करके I rms निकाल सकते हैं that is rms value of current ठीक है formula जो mention किये थे वही हमने यहां पे लिखेंगे बस यहां पे values put up करो so I am by root 2 I am is the 3 ampere तो हम यहां लिखेंगे 3 divided by root 2 ठीक है तो इसका answer रहेंगा that is 3 by root 2 करने के बाद 2.121 तो हम यह लिखेंगे I rms I rms कितना मिला 2.121 ampere तो इस तरह से हमने rms value of voltage and rms value of current ये दोनों हमने find out कर लिए लेकिन problem complete नहीं हुआ है क्योंकि question में यहां पे लिखा था कि also find also state the type of circuit and the power factor हमें देखो हमने given data में लिख लिए था हमें type of circuit किस type का circuit है वो हमें बताना है और power factor भी यहां पे find out करना है तो circuit का type अब कैसे check करेंगे कौन से type का circuit है तो जाहिर सी बात है उसके लिए आपको current का equation check करना पड़ेंगा जो given current का equation है हमें उसको check करना पड़ेंगा तो given current का equation ये था that is i equals to 3 sin omega t plus pi by 2 plus pi by 2 याने ही plus 90 degree देखो यहां पे अब हम ये pi by 2 को हटा के इसके जगा 90 degree लिख लेंगे ठीक है अब इसके सामने plus है ठीक है phase angle phi के सामने plus है इसका मतलब ये है कि current voltage को lead कर रहा है ठीक है क्योंकि plus है plus है इसलिए voltage current को lead करता है अगर यहां पे minus होता तो हम यहां पे कहते है कि current voltage को lag कर रहा है लेकिन नहीं यहां पे plus है इसका मतलब current voltage को lead कर रहा है और यहां पे phi का value कितना है 90 degree है इसका मतलब हम ये कह सकते है कि current voltage को lead कर रहा है by an angle of 90 degree और अब ये कौन सा circuit है तो ये है purely capacitive circuit क्योंकि ये rule है हमने इसके पहले already capacitive circuit की उपर एक special video बनाए थे उसमें हमने ये बात बताए थे कि अगर pure capacitive circuit हो तो pure capacitance के across जब कभी भी आप AC voltage apply करेंगे तो उसके वज़े से जो resulting current है वो भी alternating form में रहता है AC form में रहता है और वो current voltage को lead करता है by an angle of 90 degree ये हमने बताए थे तो ये अब हम यहाँ पे mention कर लेंगे तो ये हमने यहाँ पे mention किया है since 5 equals to plus 90 degree जो हमने इसके पहले भी आपको find out करा के दिये थे ठीक है तो हमने यहाँ पे लिखा है therefore we can say that current leads the applied voltage by 90 degree and the given circuit is purely capacitive circuit ठीक है exam में भी जब इस type का problem आएंगा तो आपको इस type का statement लिखना compulsory है तो ये हमने लिख लिए कि जो given circuit है वो purely capacitive circuit है ऐसा हमने mention कर लिए लेकिन problem अभी भी complete नहीं हुआ क्योंकि अब इसके बाद हमें power factor भी find out करना है तो power factor find out करने का formula होता है cos phi power factor is the cos phi अब phi क्या है तो phi है 90 degree तो cos 90 तो cos 90 क्या होगा 0 cos 90 0 इसका मतलब power factor 0 तो आप यहाँ पे लिख सकते है ठीक है power factor ठीक है power factor पावर factor that is cos of phi that is cos of 90 degree ठीक है तो वो हो जाएंगा 0 cos of 90 degree 0 तो finally हमें power factor यहाँ पे मिल गया 0 लेकिन हम यहाँ पे mention कर लेंगे कि यह जो power factor है यह leading power factor है क्योंकि phi जो है phi के आगे plus है इसका मतलब यह leading power factor है so हम यहाँ पे लिख लेंगे it is a leading power factor तो finally question में जो कुछ भी find out करने के लिए कहा था वो सब कुछ हमने find out कर लिए problem यही पे complete हो गया उम्मिद करते हैं कि यह problem आपको समझ में आया होगा यह problem आपको अपनी practice book में जरूर solve करके देख लेना चाहिए यह था आज का AC circuit का lecture number 16 इसके पहले के lectures में हमने इसके जितने problems लिए थे वो भी आपको study कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी number of problems cover करेंगे ताकि इसकी अच्छी कासी practice हो जाए तो मिलते हैं next video में Thank you very much